बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ garam masala powder की रेसिपी। ये बहुत ही परफेक्ट garam masala की रेसिपी आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। दाल, सब्ज़ी, निहारी, पाए, बिरयानी, पुलाव, आलू गोश्त, अरवी गोश्त, किसी भी खाने में आप इसको शामिल करेंगे तो खाने का मज़ा और भी दोबाला हो जाएगा। और इसमें मैंने एक secretmasala भी शामिल किया है जो कि लास्ट में मैं आपको बताऊंगी। तो आइए फ्रेंड्स, आपके साथ मैं इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। सफ़ेद ज़ीरा ले लिया है मैंने 80 ग्राम और साबुत धनिया ले लिया है मैंने 12 ग्राम। दालचीनी के 6 से 8 अदद मैंने स्टिक्स ले ली थी। काली मिर्च इसमें मैंने शामिल की है 40 ग्राम। और अब इसमें मैं शामिल करूँगी बादियान के फूल जो कि 6 अदद मैंने लिए हैं। साबुत वाले बादियान के फूल मैं ऐसे ही रख दूँगी और जो उसके टूटे हुए पीस होते हैं उसको मैंने इसमें शामिल कर दिया है क्योंकि इनको ग्राइंड ही करना है। और ये तेज़ पात ले लिए है मैंने 6 अदद। लौंग है 16 ग्राम। बड़ी इलायची ले ली है मैंने 20 से 25 अदद। और ये सब मसाले मैंने इकट्ठे कर लिए हैं, बाद में भी और भी इसमें मैं चीज़ें शामिल करूँगी। और अब पैन में इन सब मसालों को मैं हल्का सा भून लूँगी। चूल्हे की फ्लेम को मीडियम ही रखना है क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे इसको भूनेंगे तो बहुत जल्दी ही मसाले जो हैं जलना स्टार्ट हो जाते हैं, तो इसीलिए मीडियम फ्लेम पे ही इसको भूनना है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कर दें। तो ये देखिए 4 से 5 मिनट तक के लिए इसको मैंने फ्राई कर लिया है और उसको मैंने बाउल में निकाल लिया है। जब ये मसाले थोड़े ठंडे हो जाएंगे फिर ही मैं इनको ग्राइंड करूँगी, क्योंकि अगर इन मसालों को गर्म ही ग्राइंडर में डाल दिया तो ग्राइंडर जो है बहुत जल्दी फिर ख़राब हो जाता है, तो इसलिए थोड़ा ठंडा करके फिर ही इसको ग्राइंड करना है। इन मसालों को भूनने के बाद इनकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। जावित्री ले ली है मैंने 2 ग्राम और अब इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। तो ग्राइंड करने के बाद 1 टेबलस्पून जावित्री का पाउडर भी इसमें मैंने शामिल कर दिया है। और ये जायफल ले ली है 4 अदद, इसको भी मैं ग्राइंड कर लूँगी। जायफल को ग्राइंड करने के बाद 2 टेबलस्पून पाउडर इसका मैंने इसमें शामिल कर दिया है। 20 अदद सब्ज़ इलायची इसमें मैंने शामिल कर दी है। और ये 4 पीस ले लिए है मैंने तबाशीर के। ये मसालों वालों के पास से ही मिल जाता है। इसको इस मसाले में शामिल करने से हाजमा जो है बहुत बेहतर रहता है। 2 टेबल स्पून ले ली है मैंने अचार masala, यही इसमें secretmasala है। इसको आप garam masala में शामिल करेंगे तो garam masala का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा हो जाता है। जायफल और जावित्री को भूना नहीं था, इसीलिए इसको मैंने पाउडर बना के इसमें शामिल किया है। तो ये देखिए सारे मसाले जो है मैंने ग्राइंडर में डाल दिए हैं, इसको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। जो क्वांटिटी मैंने आपको बताई है सेम इसी क्वांटिटी से आप अगर garam masala बनाएंगे तो आपका garam masala भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अगर आपने कम बनाना हो तो उसकी क्वांटिटी को आप हाफ कर सकते हैं। तो ये देखिए garam masala जो है बहुत अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। इसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में ही पीसना है। तो ये देखिए garam masala बिल्कुल रेडी है। उसको मैं छान लेती हूँ ताकि अगर इसमें कोई मोटे पीस वगैरह भी होंगे तो उसको फिर मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए अब छलनी में मैं garam masala को पहले छान लूँगी। आप भी अगर ये garam masala बनाएंगे तो आपको भी इंशाल्लाह इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए इसमें थोड़े ये बड़े बड़े पीस होते हैं तो अब इसको मैं इसमें से निकाल लूँगी। और अब ये garam masala बिल्कुल रेडी है। तो बाकी का जो garam masala है उसको भी मैंने ऐसे इसमें छान लिया है।
तो थोड़ा थोड़ा करके छलनी में मैंने garam masala डाला था ताकि सब बाकी कुछ को बड़े बड़े पीस हैं उसको मैं अलग कर सकूँ। अचार masala इसमें शामिल करने से garam masala का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी हो जाती है। आपने ये अचार masala इसमें ज़रूर शामिल करना है। तो ये देखिए सारा garam masala मैंने छान लिया है, उसके सब ये पीस एक्स्ट्रा जो है वो मैंने निकाल लिए हैं, उसको उसमें शामिल नहीं करना है। और ये देखिए garam masala powder अब बिल्कुल तैयार है। हर चीज़ इसमें बिल्कुल ही बराबर है और हर मसाले का ही अपना इसमें टेस्ट होता है जो कि बहुत ही मज़े का लगता है। एक दफ़ा ये garam masala पीस के रख लें तो काफ़ी टाइम तक आपको बहुत ही सहूलत रहती है। कोई भी खाना बनाया हो तो लास्ट में इसको ज़रूर शामिल करें, जिससे खाने का टेस्ट बहुत ही मज़े का हो जाता है। और अब इसको मैं एयर टाइट बॉटल में डाल के रख लेती हूँ, जिससे ये कि इसकी खुशबू भी काफ़ी अरसे तक फिर बरकरार रहती है ऐसे ही। तो फ्रेंड्स, आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है, उसका फीडबैक आपने मुझे ज़रूर देना है। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब भी कर दें। बेल आइकन को भी ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। फिर मिलूँगी इंशाल्लाह किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।